हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका आप ही के पसंदीदा चैनल magnet brains पर और मैं अभिषेक अग्रवाल आपका Chemistry फैकल्टी लाया हूं एक और धमाकेदार, एक और अमेजिंग, एक और एक्साइटिंग सेशन class 12th के cbsE एस्पिरेंट्स स्टूडेंट्स के लिए, बोर्ड एस्पिरेंट्स स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें हमने इनऑर्गेनिक का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो स्टार्ट किया है, उस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का एक और इंपॉर्टेंट सेशन हम लेकर आएंगे, जिसमें हम बात कर रहे हैं oxidation number की, बात करने वाले कहना चाहिए oxidation number की और Effective Atomic Number की, यानी कि oxidation number और Effective Atomic Number की हम चर्चा करेंगे। oxidation number के बारे में जानेंगे और ean यानी कि Effective Atomic Number के बारे में जानेंगे। क्लियर हो गया? तो यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा क्योंकि इसमें खास तौर से oxidation number जो है वो आपको ध्यान से समझना होगा, क्योंकि आगे जब आप इस चैप्टर को पढ़ोगे, चाहे आप आईयूपीएसी नेमिंग करो, चाहे आप जो वीबीटी थ्योरी है वो अप्लाई करो, चाहे आप क्रिस्टल फील्ड थ्योरी अप्लाई करो, हर जगह पर हर थ्योरी में आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में जो मेटल एटम होगा उसकी oxidation number निकालनी होगी, आपको उसका oxidation number कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि oxidation number से बहुत सारी चीजें, बहुत सारा डेटा हम डिटरमाइन कर सकते हैं, बहुत सारा डेटा हम बता सकते हैं। तो सबसे पहला काम, इनफैक्ट मैं कहूंगा कि जब तुम आईयूपीएसी नेमिंग करो या तुम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी अप्लाई करो या तुम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी अप्लाई करो, आगे थ्योरी पढ़ोगे तुम, तो इन सब थ्योरी की शुरुआत यानी कि सबसे पहला काम आपको oxidation number के साथ करना है। यानी कि सबसे पहले आपको oxidation number निकाल लेना है, उसके बाद आपको थ्योरी में आगे बढ़ना है। तो मतलब तुम समझ लो भाई कि oxidation number जो है वो कितना इंपॉर्टेंट है, कितना जरूरी है, क्योंकि जब आप थ्योरी स्टार्ट करोगे तो आपको oxidation number की जरूरत आगे पड़ेगी, बहुत बहुत दिक्कत आएगी अगर oxidation number आप नहीं निकालते हो तो। इसलिए सबसे पहला काम आपको यह करना है कि आपको oxidation number निकाल कर रखना है। अब वो oxidation number क्या होगा, कैसे निकालेंगे, किसका oxidation number होगा वो जिस जो हम निकालेंगे, वो सारी चर्चा, वो सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और उसी के साथ सिर्फ oxidation number पे कहानी नहीं रुकेगी, उसी के साथ एक और टॉपिक होगा which is called as effective atomic number, जिसको हम ean शॉर्ट में बोलते हैं, Effective Atomic Number. वो Effective Atomic Number क्या होगा जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में स्पेसिफिकली आता है, वो भी हम पढ़ने वाले हैं इसी वीडियो में। मतलब ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। मैं ये नहीं कहता कि इस वीडियो से डायरेक्ट कोई क्वेश्चन आएगा, बोर्ड लेवल पर डायरेक्ट क्वेश्चन इस पे नहीं आया था। कभी आपसे ये नहीं पूछेंगे कि फलाने का oxidation number क्या है या फलाने का ean क्या है, लेकिन आपके लिए जो बोर्ड में क्वेश्चन आएगा वो या तो आईयूपीएसी नेम होगा, या वो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी पर बेस्ड होगा क्वेश्चन, या वो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पे बेस्ड होगा क्वेश्चन। तो उन सब में आपको oxidation number की जरूरत पड़ने वाली है। तो ये टॉपिक डायरेक्टली तो यहां से क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लेकिन इनडायरेक्टली 100% हमें इस टॉपिक की जरूरत पड़ेगी किसी और क्वेश्चन को करने के लिए। क्लियर हो गया? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगा और, अ, magnet brains की वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, आप देख सकते हो। अगर आप यूट्यूब चैनल पर अभी ये वीडियो देख रहे हो तो वेबसाइट पर भी देख सकते हो, जहां 100% फ्री कंटेंट आपको मिलता है। 100% फ्री कंटेंट मतलब 1 2 4 चैप्टर नहीं, पूरा सिलेबस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। कोई सब्सक्रिप्शन, कोई पैकेज, कोई कूपन कोड लगाने की आपको जरूरत नहीं है। आपको सारे वीडियो, सारा लेक्चर, पूरे सिलेबस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं भाई, समझते हैं oxidation number और Effective Atomic Number. अब इस श्रेणी में सबसे पहले हमारे पास oxidation number, इसको हम ऑक्सीडेशन स्टेट भी बोलते हैं। पहले समझते हैं इसको, इसको, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, इसको डिफाइन कैसे करेंगे। It is a number that represents an electric charge in which a metal atom or ion has or appears to have when combined with ligands. तो बेसिकली oxidation number या ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? ये एक नंबर है that represents an electric charge, जो एक इलेक्ट्रिक चार्ज को रिप्रेजेंट करेगा जो मेटल एटम के पास है या उसके पास दिखेगा जब वो कंबाइंड होगा लिगेंड के साथ। जैसे हमारे पास एक मेटल है एम, ये अभी लिगेंड से कंबाइंड है, ये एक लिगेंड है, ये एक दूसरा लिगेंड है, ये एक तीसरा लिगेंड है, ये एक चौथा लिगेंड है, चार लिगेंड से ये कंबाइंड है। अब इस मेटल पर डेफिनेटली कोई इलेक्ट्रिक चार्ज होगा, इस मेटल पर डेफिनेटली कोई इलेक्ट्रिक चार्ज होगा, डेफिनेटली कोई इलेक्ट्रिक चार्ज होगा। और जब इस मेटल पर कोई इलेक्ट्रिक चार्ज होगा, जब वो लिगेंड से कंबाइन करेगा या जो इलेक्ट्रिक चार्ज अपीयर हो रहा होगा वो इस मेटल का oxidation number कहलाएगा, oxidation number कहलाएगा। तो जो भी चार्ज आपको सेंट्रल मेटल एटम का दिखे, जब वो लिगेंड के साथ कंबाइन हो रहा है तो उस चार्ज को आप उस मेटल का oxidation number बोल देते हो। बहुत सिंपल सी बात है। अब नाम से oxidation number है क्या? देखो नाम से अगर हम जाएं तो वो ऑक्सीजन से रिस्पेक्ट में कुछ नंबर है, ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में कुछ नंबर है। तो होता क्या है जनरली अगर हम ऑक्सीडेशन की बात करते हैं, क्योंकि ऑक्सीडेशन सिर्फ कोऑर्डिनेशन में नहीं आएगा, इनफैक्ट इलेवेंथ क्लास में आपने एक रिडॉक्स रिएक्शन नाम का चैप्टर पढ़ा होगा। उस रिडॉक्स रिएक्शन में तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ही oxidation number है, वहां पर भी तुम oxidation number निकालते हो।
तो oxidation Number की एक यूनिवर्सल डेफिनेशन क्या है कि अगर कोई भी मेरे पास एटम है, कोई भी एटम है, उसके ऊपर क्या चार्ज आ सकता है with respect to oxygen atom, मतलब उसके ऊपर क्या इलेक्ट्रिक चार्ज प्रेजेंट हो सकता है with respect to oxygen atom, that will be that that will be considered as its oxidation number. तो आपके पास कोई भी एटम है, आपको बस ये देखना है कि ऑक्सीजन के मुकाबले इसके पास क्या चार्ज आ सकता है। अब जनरली होता क्या है कि ऑक्सीजन जो है वो दुनिया का सेकंड मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, दुनिया का सेकंड मोस्ट, मतलब अगर उसकी टेंडेंसी देखे इलेक्ट्रॉन को गेन करने की तो फ्लोरीन के बाद वो दूसरे नंबर पे आता है। तो अगर हम किसी भी एटम की जनरली एक चार्ज देखेंगे, इलेक्ट्रिक चार्ज, कि अगर इसको ऑक्सीजन के साथ रखा है, ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में का मतलब क्या है कि अगर किसी भी एटम को आपने ऑक्सीजन के साथ रखा है तो उस ऑक्सीजन के जाने के बाद वो उस एटम को क्या चार्ज दे जाएगा, क्योंकि जब ऑक्सीजन जाएगा तो इलेक्ट्रॉन लेकर जाएगा, क्योंकि दुनिया का दूसरे नंबर का मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। तो अपने इलेक्ट्रॉन ले जाने के बाद, ऑक्सीजन वो इलेक्ट्रॉन्स ले जाने के बाद उस एटम पर जो इलेक्ट्रिक चार्ज छोड़ जाएगा, उस एटम पर जो इलेक्ट्रिक चार्ज छोड़ जाएगा वो oxidation Number कहलाता है। और जनरली वो चार्ज प्लस होता है, क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो अपने साथ इलेक्ट्रॉन लेकर जाएगा तो वो माइनस लेकर जाएगा, और जो एटम जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसका हम oxidation Number कैलकुलेट करना चाहते हैं, वो पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट जनरली दिखाएगा, generally, not always but yes generally दिखाएगा। और खास तौर से अगर वो एटम कोई मेटल हुआ, खास तौर से अगर वो एटम कोई मेटल हुआ तो मेटल तो भैया होते ही इलेक्ट्रोपॉजिटिव है। मेटल की तो परिभाषा गूगल अंकल हमको यही बताते हैं कि दुनिया का कोई भी एलिमेंट जो इलेक्ट्रॉन स्व इच्छा से लूज कर सके, जो इलेक्ट्रॉन बड़ी आसानी से अपने अंदर से रिलीज कर सके, उसे हम इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट कहेंगे। और दुनिया के सारे मेटल्स इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, दुनिया के लगभग सारे मेटल्स इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं। तो यहां पर मेटल अगर है तो डेफिनेटली वो oxidation Number पॉजिटिव में निकलेगी। तो सिंपल शब्दों में अगर हम oxidation Number बोले तो ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में किसी भी एटम पे जो इलेक्ट्रिक चार्ज आएगा वो उसका oxidation Number होगा। ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में किसी भी मेटल पे जो चार्ज आएगा वो उसका oxidation Number कहलाएगा। अब जनरली ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आता है तो उस एटम पर पॉजिटिव आएगा, और अगर वो मेटल रहा तो पॉजिटिव आने की प्रोबेबिलिटी और ज्यादा होगी, फिर तो 100% पॉजिटिव आएगा, यानी कि एम की, एम अगर मेटल है तो वो पॉजिटिव आपको चार्ज देगा। That will be that will be that will be called as its oxidation number. तो फिर उसको oxidation Number कहेंगे। अब यहां ऑक्सीजन नहीं है, जब हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की बात करते हैं तो यहां आपको ऑक्सीजन जरूर, जरूरी नहीं है कि मिले।
तो आपको फिर भी एक ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में यह मान लेना है कि इस मेटल पर एक चार्ज आ सकता है। कब? जब वो लीगेंड के साथ कंबाइंड हो रहा है, जब वो लीगेंड से लोन पेयर एक्सेप्ट कर रहा है। हमारा जो मेटल है आयन, वो लीगेंड से लोन पेयर एक्सेप्ट करेगा, तो उस समय उस मेटल पर भी एक चार्ज होगा, एक इलेक्ट्रिक चार्ज होगा। That will be considered as its oxidation number at that time. वो उस समय उसका oxidation number कंसीडर किया जाएगा, वो उस समय इसका oxidation number कंसीडर किया जाएगा। तो जैसे अभी मेटल चार लिगेंड के साथ जुड़ा हुआ है, जरूरी नहीं चार के साथ जुड़े, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि चार के साथ जुड़े, उससे कम भी जुड़ सकता है, इससे ज्यादा के साथ भी जुड़ सकता है, लेकिन जब जुड़ेगा तो इस मेटल पे जो इलेक्ट्रिक चार्ज होगा वो उसका oxidation number कहलाएगा, oxidation number. अब मुद्दा यह कि इसको निकालेंगे कैसे वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले ये समझो कि जो भी इलेक्ट्रिक चार्ज उस पर आएगा उसको हम उसका oxidation number बोलेंगे। सो सपोज करो, सपोज करो, अब निकालेंगे कैसे उसकी बात करते हैं। सपोज करो मेरे पास यहां पर एक कंपाउंड दिया हुआ है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। कौन सा है, मैं एग्जांपल यहां पर ले लेता हूं, पहला एग्जांपल यहां पर ले लेता हूं, which is copper NH3 whole four, bracket के बाद टोटल चार्जेस टू प्लस। अब सेंट्रल मेटल एटम का oxidation number निकालना है, और याद रखना हमेशा हम सेंट्रल मेटल एटम का ही oxidation number निकालेंगे। मतलब इस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में हमें जब भी oxidation number पूछा जाएगा या कभी हमें आगे जरूरत पड़ेगी किसी और थ्योरी में oxidation number की, तो वो oxidation number हमेशा सेंट्रल मेटल एटम का ही होगा। वो oxidation number हमेशा सेंट्रल मेटल एटम का ही होगा, यह बात बहुत जरूरी है। तो हमने कॉपर को सेंट्रल मेटल एटम हमें दिख रहा है, तो हमने, हमें यहां पर कॉपर का oxidation number निकालना है। किसका निकालना है? कॉपर का। अब मान लेते हैं भाई कॉपर का oxidation number है यहां पर एक्स, क्योंकि कोई भी चीज अननोन होती है तो अपने लिए तो सबसे अच्छी बात है कि कोई भी अननोन चीजों को अपन को एक ही चीज मानना है, that is x. Maths में तो आज तक ये एक्स का पता ही नहीं चला कौन है, कहां है, क्या है। मैथ्स में तो इतनी बार ये अननोन आता है एक्स, बट ठीक है मैथ्स वाले जाने वो, अपन तो इसको Chemistry में एक्स मान लेते हैं और अभी एक्स की वैल्यू निकाल देंगे। तो अपन कॉपर का oxidation number एक्स मान लेते हैं, ठीक है, प्लस अमोनिया चार मॉलिक्यूल्स है। अब देखा जाए तो अमोनिया एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल है। अमोनिया आपको मिल जाएगा तो आप अमोनिया को कभी छुओगे तो आपको करंट नहीं लगेगा, because it's a neutral molecule. और जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स होते हैं मतलब उनका इलेक्ट्रिक चार्ज जीरो होता है, मतलब उनका oxidation number जीरो होता है। तो यहां पर अमोनिया जो है उसका oxidation number भी जीरो होगा। तो मैं यहां पर कह देता हूं एक्स प्लस जीरो।
कितने हैं ये? जीरो चार, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, चार हो या चालीस हो या चार सौ हो, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो अल्टीमेटली जीरो रह जाओगे। Equal to, equal to, and now what is the total charge? What total charge is plus two. पूरे मॉलिक्यूल पे, पूरे आयन पे कहना चाहिए, कोऑर्डिनेशन आयन पे total charge is plus two, तो this will become equal to plus two, this will become equal to plus two. So this implies x will be equal to plus two. तो यहां पर आपको कॉपर का जो ऑक्सीडेशन स्टेट दिख रहा है वो प्लस टू है, यानी कि यहां पर कॉपर जो है वो Cu plus two बनकर एग्जिस्ट करता है, Cu plus two बनकर एग्जिस्ट कर रहा है। So oxidation number of copper, oxidation number of copper in CuNH3 whole four two positive is plus two, is plus two. And now how it is different from the coordination number? Coordination number चार है, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर अपन ने पिछले वीडियो में बात की थी, कितने लोन पेयर वो एक्सेप्ट कर रहा है, कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड हमारा सेंट्रल मेटल एटम बना रहा है, ये उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होगा। तो यहां पर कितने अमोनिया है? चार अमोनिया है। एक अमोनिया में नाइट्रोजन एक लोन पेयर डोनेट करता है, तो एक लोन पेयर एक अमोनिया से, तो चार लोन पेयर चार अमोनिया से, चार अमोनिया चार लोन पेयर देंगे, तो मतलब चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे। Are you getting my point? यहां पर चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे। कैसे? ये रहा आपका कॉपर, एक NH3 है, एक NH3 है, एक NH3 है, एक NH3 है, चार NH3 हो गए। ये भी लोन पेयर दे रहा है, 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 और इसके ऊपर टोटल चार्जेस, इसके ऊपर टोटल चार्जेस प्लस टू, खत्म बात। तो कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है? चार। तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर चार है, लेकिन इसका oxidation number प्लस टू है। कॉपर के ऊपर जो इलेक्ट्रिक चार्ज है वो प्लस टू है, और कितने लोन पेयर वो एक्सेप्ट कर रहा है, कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, वो चार है। तो आप बहुत सिंपली कह सकते हो कि oxidation number और कोऑर्डिनेशन नंबर एक बात नहीं होती, क्योंकि यहां oxidation number of copper is plus two और यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर जो अगेन कॉपर का ही होगा, कोऑर्डिनेशन नंबर भी सेंट्रल मेटल एटम का ही होता है भाई, तो coordination number of copper is four. तो यहां पर आपको कोऑर्डिनेशन नंबर जो मिलेगा वो फोर मिलेगा। तो oxidation number यहां पर आपको प्लस टू मिल रहा है कॉपर का, और कॉपर का कोऑर्डिनेशन नंबर यहां पर आपको फोर मिल रहा है। तो ये दोनों बातें अलग होती है, पहली बात। दूसरी बात, कोऑर्डिनेशन नंबर आप निकालते हो कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स वो बना रहा है उससे, oxidation number आप निकालते हो इलेक्ट्रिक चार्ज के कंसेप्ट से। तो इलेक्ट्रिक चार्ज के कंसेप्ट से आपने जैसे यहां एक्स मान लिया है, उसी तरीके से आप इलेक्ट्रिक चार्ज के कंसेप्ट से oxidation number कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहां पर आपको एक्स की वैल्यू मिल गई और ये सारी चीजें आपको आ गई।
सिमिलरली एक और एग्जांपल इन्हें दिया हुआ है, एक और एग्जांपल है हमारे पास F E C N whole six four minus, F E C N whole six four minus, यहां पर हमारे पास एक और कंपाउंड, तो we have example number two, example number two, F E C N whole six four minus. क्या करें, पहले oxidation number निकालें। एक काम करते हैं, Fe का oxidation number मान लेते हैं एक्स है, तो यहां पर हम कह सकते हैं एक्स प्लस साइनाइड के ऊपर कितना चार्ज होगा सीएन के ऊपर? भैया सीएन के ऊपर माइनस वन का चार्ज होगा, क्योंकि साइनाइड के ऊपर हमेशा एक माइनस वन का चार्ज आता है। और अगर कभी आपको ऐसे चार्ज याद नहीं हो, जैसे कभी याद नहीं आया कि यार सीएन पर चार्ज कितना होता है, तो सीएन से जुड़ा हुआ कोई भी कंपाउंड देख लो, एचसीएन देख लो, उसको याद करो सीएन में जिसमें आता हो, केसीएन याद कर लो, एनएसीएन याद कर लो, कोई भी कंपाउंड याद कर लो, और इससे आप चार्ज निकाल लोगे सीएन के ऊपर क्या रहेगा। कैसे? H अगर जाएगा तो प्लस चार्ज लेकर जाएगा, सीएन पर फिर माइनस छोड़ जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था एचसीएन, मतलब एचसीएन को छूने पर करंट नहीं लगता, तो यहां पर H plus charge लेकर जाएगा तो सीएन पे माइनस छोड़ जाएगा, K अगर प्लस चार्ज लेकर जाएगा तो सीएन पे माइनस छोड़ जाएगा, Na अगर प्लस चार्ज लेकर जाएगा तो सीएन पे माइनस छोड़ जाएगा, क्योंकि Na के ऊपर प्लस चार्ज होता है ना, सो, पोटेशियम के ऊपर K plus होता है ना, तो यहां पर सीएन का माइनस होगा, सीएन के ऊपर चार्ज माइनस होगा, क्योंकि ओवरऑल वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, ओवरऑल <clears throat> उनको छूने पे आपको करंट नहीं लगेगा, तो वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। तो इससे यह पता चलता है कि अच्छा भैया जो सीएन होता है उस पर माइनस का चार्ज होता है, minus one. And now how many CN we have in this molecule? 6 CN है, तो it will become minus one into six. So now it will become minus one into six. तो minus one into six equal to minus four, equal to minus four, तो ये फोर माइनस के इक्वल हो गया। So this implies x minus six equal to minus four, so this implies x की वैल्यू आ गई प्लस टू। तो यहां पर भी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आ रही है, लेकिन ये एक अलग मॉलिक्यूल है, एक अलग सेंट्रल मेटल एटम है, यानी कि यहां पर Fe की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस टू आ गई। किसकी ऑक्सीडेशन स्टेट? Fe, यानी कि आयरन की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो आपको प्लस टू मिल गई है। तो this is iron which is having an oxidation state of plus two, Fe की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आ गई। कंसेप्ट क्लियर हो गया? तो ये ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये oxidation number है। Now talking about the coordination number, इसी के खेल में अगर हम coordination number की बात करें इसी खेल में अगर हम कोऑर्डिनेशन नंबर की बात करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर के लिए स्ट्रक्चर थोड़ा समझो, पहले स्ट्रक्चर बनाओ। बीच में Fe, छह सीएन घेर कर खड़े हुए, छह सीएन घेर कर खड़े हुए, एक ये रहा, दो ये रहा, तीन ये रहा, चौथा ये रहा, पांचवा ये रहा, छठवां ये रहा। ये हो गया आपके पास। And total charge is coming out to be four minus, तो फोर माइनस ये रहा। कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है आपको पता है? जो सीएन है साइनाइड, वो एक लोन पेयर डोनेट कर सकता है, वो एक लोन पेयर डोनेट कर सकता है। तो छह साइनाइड छह लोन पेयर डोनेट कर रहे हैं, मतलब there will be six coordinate bonds, there will be six coordinate bonds. और जब सिक्स कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स हैं तो coordination number will be equal to six. तो देखो oxidation number प्लस टू आ रही है, लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स आ रहा है। एंड कोऑर्डिनेशन नंबर हमेशा हमेशा पॉजिटिव ही होगा, मतलब क्योंकि लोन पेयर का जो डोनेशन हो कभी नेगेटिव में नहीं हो सकता, क्योंकि नंबर ऑफ लोन पेयर्स जो डोनेट होंगे वो हमेशा पॉजिटिव नंबर होगा या जीरो होगा ज्यादा से ज्यादा। तो जीरो के केस में तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन ही नहीं रहा, मतलब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है ही नहीं, तो जीरो से ऊपर ही जाएगा लेकिन पॉजिटिव साइड ही होगा। ठीक है, तो यहां पर आपको कोऑर्डिनेशन नंबर कितना मिल रहा है, छह, जबकि oxidation number है प्लस टू, oxidation number है प्लस टू। फर्क समझ में आया? और कोऑर्डिनेशन नंबर हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था डिटेल में। Here we are comparing coordination number with oxidation number. यहां हम कोऑर्डिनेशन नंबर को oxidation number से कंपेयर करके देख रहे हैं और समझ रहे हैं, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। क्लियर हो गया? तो this is what we are having as the oxidation number. So here the oxidation number of Fe in FeCN whole six is plus two, this should be plus two, is plus two. So basically this is plus two, correction कर लेते हैं यहां पर, but its coordination number is six, so its coordination number has to be six, तो coordination number इसका सिक्स आता है। सो, उम्मीद करते हैं अभी oxidation number समझ में आ गया होगा। हालांकि जब हम इसकी, अ, जो प्रैक्टिस करेंगे उसमें हम लोग बहुत सारे, अ, मॉलिक्यूल्स देखेंगे, coordination compounds देखेंगे, जिसमें हर मेटल एटम की हम ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करेंगे। अभी बहुत जगह में ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करना है, तो अभी फिलहाल दो एग्जाम्पल हम लोगों ने देख लिए, ठीक है। एक और लगता है तो एक और एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, एक और एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। सपोज करो हमारे पास एक मॉलिक्यूल है, तीसरा मॉलिक्यूल है यहां पर, which is N I C O whole four, nickel tetracarbonyl, और स्क्वायर ब्रैकेट में ऊपर कोई चार्ज नहीं है, मतलब यहां पर जीरो है, कोई चार्ज नहीं है मतलब जीरो है। क्या कैलकुलेट करें पहले इसका oxidation number, तो मान लेते हैं let the oxidation number of nickel be x, हर बार की तरह, तो यहां पर हो जाएगा इट विल बी एक्स। ये है सीओ कार्बोनिल ग्रुप, बेसिकली इसको निकल टेट्रा कार्बोनिल कहते हैं। ये जो सीओ है इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, ये न्यूट्रल होता है सीओ। तो जब ये न्यूट्रल होगा तो चार्ज जीरो होगा, और चार बार जीरो को मल्टीप्लाई करो या 400 बार करो उससे फर्क नहीं पड़ेगा। And then we have equal to zero. Why equal to zero? क्योंकि जो टोटल चार्ज है, नेट चार्ज, वो जीरो आ रहा है, क्योंकि इस मॉलिक्यूल पे जो नेट चार्ज आ रहा है वो जीरो आ रहा है, तो it will be equal to zero. So this implies x की वैल्यू आपको यहां जीरो मिल जाएगी। दिस इंप्लाइज एक्स की वैल्यू यहां पर आपको जीरो मिलेगी, मतलब निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट यहां शून्य है। ऐसा हो सकता है, ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि किसी मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट शून्य आए, क्योंकि जब वो लिगेंड से कंबाइन कर रहा है तो उसके ऊपर कोई इलेक्ट्रिकल चार्ज नहीं आ रहा है, कोई इलेक्ट्रिक चार्ज उस पर मौजूद नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब यह हो गया कि उसके ऊपर का ऑक्सीडेशन स्टेट शून्य होगा। और ये सारे मेटल कार्बोनिल्स के लिए है, सारे मेटल कार्बोनिल्स के लिए है। अगर कोई भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में ये सीओ दिखे आपको, सीओ दिखे और सिर्फ सीओ दिखे, कार्बोनिल ग्रुप दिखे, तो मान लेना कि उस मेटल के ऊपर कभी कोई चार्ज नहीं आएगा, मतलब कोई ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं आएगी, मतलब उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होगी। यह बात ऊपर स्टार बनाकर भी लिख सकते हो, मैं यहां लिख रहा हूं, ऊपर स्टार बनाकर भी लिख सकते हो। In metal carbonyls, in metal carbonyls, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आगे तक बहुत काम आएगा। In metal carbonyls the oxidation state, the oxidation state of metal is always zero, of metal is always zero, of metal is always zero. तो मेटल कार्बोनिल्स में मेटल की ऑक्सीडेशन हमेशा जीरो होगी, मेटल कार्बोनिल्स में मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा जीरो होगी। कार्बोनिल समझ गए ना, सीओ ग्रुप। अगर कहीं पे भी आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में मेटल के साथ सीओ देखो, कार्बोनिल ग्रुप को देखो, तो बिल्कुल कैलकुलेट मत करना, सीधा लिख देना कि मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो आएगी और जीरो ही आएगी। ये सीधा लिख देना, कैलकुलेट करने के चक्कर में मत पड़ना, नहीं तो उलझ जाओगे, टाइम भी वेस्ट करोगे और कहीं कंफ्यूजन हो गई तो और दिक्कत आ जाएगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कार्बोनिल देखना है, मेटल देखना है, मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट शून्य करनी है। हाँ, लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर की अगर मैं बात करूं, यहां पर अगर मैं कोऑर्डिनेशन नंबर की बात करूं, तो कोऑर्डिनेशन नंबर में स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सेंटर पे आपका निकल, ये सेंटर में आपका निकल, यहां एक कार्बोनिल, यहां दूसरा कार्बोनिल, यहां तीसरा कार्बोनिल, यहां चौथा कार्बोनिल। ये कार्बोनिल इसको लोन पेयर दे रहा है एक, ये कार्बोनिल इसको लोन पेयर दे रहा है दूसरा, ये कार्बोनिल इसको एक लोन पेयर दे रहा है तीसरा, और ये कार्बोनिल इसको एक लोन पेयर दे रहा है चौथा। कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स हो गए? चार। तो यहां पर आपके पास निकल टेट्रा कार्बोनिल बन रहा है जो आपको चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है, जिसकी वजह से इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होगा, जिसकी वजह से इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा वो फोर होगा। So this will have a coordination number equal to four. ये आएगा coordination number equal to four. तो इसका याद रखना आप हमेशा, इनका कोऑर्डिनेशन नंबर चार आएगा। क्लियर हो गया? तो कोऑर्डिनेशन नंबर यहां पर, क्योंकि चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स है ना, और एक कार्बोनिल एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड देता है, ये बात बिल्कुल याद रखना, एक कार्बोनिल एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड, तो चार कार्बोनिल थे, टेट्रा कार्बोनिल फोर सीओ, तो चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे, चार लोन पेयर बनेंगे, and the number of coordinate bond is nothing but coordination number, तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार हो गया। तो oxidation number शून्य है बट कोऑर्डिनेशन नंबर चार है। oxidation number शून्य है लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर जो है वो चार है। तो ये डिफरेंस समझना जरूरी है oxidation number और कोऑर्डिनेशन नंबर का। इसमें कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं रहना है, फ्यूज उड़ा देना है हमको बाकियों के कि हमें ये चीज बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। क्लियर हो गई ये वाली पार्ट? ठीक है, स्क्रीनशॉट लपक लो तुम सारी चीजों का, जितना भी अभी तक एक्सप्लेनेशन किया स्क्रीनशॉट लपक लो। पहला ये एक्सप्लेनेशन किया था oxidation number स्टेट का, स्क्रीनशॉट बहुत जरूरी है। दूसरा ये स्क्रीनशॉट लपक लें भाई, इसका भी ये स्क्रीनशॉट भी लपक लें, भी बहुत जरूरी है जीवन में। तो क्लियर हुआ ये वाला कंसेप्ट? तो यहां पर हमने सारी चीजें देख ली और यहां पर हमने oxidation number और कोऑर्डिनेशन नंबर का डिफरेंस भी समझ लिया। ठीक है, अब चलते हैं आगे, let's move to the next thing. तो oxidation number हालांकि हम लोग हर बार निकालेंगे तो काफी प्रैक्टिस आपकी oxidation number की होगी, क्योंकि कई बार मॉलिक्यूल्स जब हमें मिलेंगे, चाहे हम उसका नामकरण करें, चाहे हम उसके ऊपर कोई थ्योरी अप्लाई करें, वीबीटी अप्लाई करके देखें, स्ट्रक्चर का पता करें, हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी से स्प्लिटिंग पता करें, ये सारे टॉपिक आगे आएंगे। तो इन सब में कॉमन बात यह रहेगी कि आपको oxidation number हर बार निकालना होगा, आपको इसमें oxidation number हर बार देखना होगा, तो वो oxidation number आपको देखने को मिलेगा जो बहुत ज्यादा जरूरी है। Moving ahead, terminology used in coordination compounds में ही फर्दर हम आगे बढ़ते हैं। तो we have second thing that is charge on the complex ions. Charge on the complex ion, हालांकि ये टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड टर्म्स ही हैं, लेकिन इनको हमने थोड़ा सा अलग पढ़ना की कोशिश की है, क्योंकि यहां पर कई जगह कंफ्यूजन होती है। Oxidation number, charge on ions, Effective atomic number, coordination number, तो इसलिए इसको थोड़ा सा अपन सेपरेटली पढ़ रहे हैं। Now the second thing is complex ion पर चार्ज क्या होगा। इस, इस बात का जिक्र हम पिछले वीडियो में भी कर चुके हैं कि कॉम्प्लेक्स आयन वो चीज होती है जो स्क्वायर ब्रैकेट में इंक्लोज्ड होती है, राइट। आपके पास एक स्क्वायर ब्रैकेट में इंक्लोज्ड चीज रहती है और स्क्वायर ब्रैकेट में जब कोई चीज आती है तो आप उसको कॉम्प्लेक्स आयन कहते हो, क्योंकि वहीं पर आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनता हुआ दिखता है। वही आपका कोऑर्डिनेशन स्फीयर, वही आपका कोऑर्डिनेशन आयन कहलाया जाता है, क्योंकि स्क्वायर ब्रैकेट की चीज में ही आपको कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनता हुआ दिखता है। और जब मैं कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बोलता हूं तो वो दो चीजों पे बनता है, एक मेटल होता है, एक लिगेंड होता है। लिगेंड लोन पेयर डोनेट करता है मेटल को, लिगेंड लोन पेयर डोनेट करता है मेटल को, तो मेटल और लिगेंड के बीच में वो स्क्वायर ब्रैकेट की चीज जो होगी उसमें मेटल और लिगेंड मौजूद होता है, क्योंकि वहीं कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है। अब सवाल यह उठता है कि उस स्क्वायर ब्रैकेट वाली एंटिटी में, उस कोऑर्डिनेशन एंटिटी में जिसमें मेटल भी है और लिगेंड भी है, उस पूरी एंटिटी पर चार्ज क्या होगा? That will be called as, that will be considered as charge on the complex ions. तो इसमें अगर हम बात करें, इसमें अगर हम बात करें, the charge carried by a complex ion is the algebraic sum of the charges carried by central metal ion and the ligands coordinated to the central metal ion. तो पूरी कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे जो चार्ज होगा, सपोज करो आपके पास एक कोऑर्डिनेशन एंटिटी है एम एल फोर टाइप की, एम एल फोर समझ गए, मेटल है एम, सेंट्रल मेटल एटम, उसको चार लिगेंड ने घेर कर खड़ा हुआ है, तो M L four, this is coordination entity, this is called as coordination entity, ये पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, this is called as coordination entity which is coordination sphere. तो this is coordination entity, coordination sphere. Clear हो गया? अब इस पे जो टोटल चार्ज होगा उसे हम charge on the complex ion कह देंगे। अब मान लो वो टोटल चार्ज है एक्स, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि वो जो टोटल चार्ज है वो है इस पर एक्स, इस पर एक्स चार्ज है। तो what is x equal to, what is the total, this total charge is equal to, it is equal to the charge on the individual, algebraic sum of the charges on the individual components. Individual components मतलब M पर जो चार्ज है वो, L पे जो चार्ज है वो, इन सब का सम होगा x। तो it's the algebraic sum of charge on metal ion, charge on metal atom. So it's a charge on metal atom, charge on metal atom plus charge on ligand plus charge on ligand. तो it's a charge on metal atom plus charge on ligand which is equal to the total value x. तो which is equal to the total value x. तो टोटल कॉम्प्लेक्स पर जो चार्ज है x, वो एल्जेब्रिक सम होगा मेटल एटम पे मौजूद चार्ज का और लिगेंड पे मौजूद चार्ज का। तो मेटल एटम पे मौजूद चार्ज का और लिगेंड पर मौजूद चार्ज का एल्जेब्रिक सम होगा जो x के बराबर होगा। So this is what we are having as the charge on metal atom plus charge on ligand which is equal to x. Charge on metal atom plus charge on ligand which is equal to x, and this x is nothing but the charge on the complex ions, क्योंकि पूरा कॉम्प्लेक्स आयन यही है ना, मेटल और लिगेंड से बना हुआ। तो इसके अंदर जो मेटल का चार्ज है वो जोड़ लो, लिगेंड का चार्ज है वो जोड़ दो, टोटल चार्ज आ जाएगा। As simple as that. बात करते हैं आगे। Example, in the complex ion AgCN whole twice, AgCN whole twice, Ag ion, silver के जो आयन है, carries a charge of plus one. ठीक है, AgCN whole twice और इस पर टोटल माइनस वन दिख रहा है, तो वो माइनस वन कैसे आया उसी की अपन चर्चा कर रहे हैं। यहां पर Ag पर चार्ज है प्लस वन, CN पर होता है minus one, but we have minus one twice. क्यों? क्योंकि दो CN है, तो माइनस वन ट्वाइस करोगे तो you will get this as minus two and you will get this as plus one. Plus one minus two is equal to minus one, इसलिए टोटल चार्ज यहां माइनस वन आ रहा है। Plus one minus two is minus one, इसलिए टोटल चार्ज यहां माइनस वन आ रहा है। Are you getting my point? So therefore the net charge on the complex ion AgCN whole twice is plus one minus two, that is minus one. यही मैंने कैलकुलेट किया है। क्लियर हो गया? तो ये टोटल चार्ज होता है जो हमें देखने को मिलता है। This is what we are having as total charge. जैसे FeCN whole six, four minus का चार्ज है। अब ये फोर माइनस का चार्ज पता है कैसे आया? मान लो थोड़ी देर के लिए पता नहीं है फोर माइनस है, मान लेते थोड़ी देर के लिए पता नहीं है कि फोर माइनस है, मान लेते हैं यह है कि एक्स है। अब हम ये प्रूफ करते हैं एक्स की वैल्यू फोर माइनस आएगी। हमें पता है यहां पर Fe की जो वैलेंसी है यहां पर प्लस टू आएगी, it is plus two. CN का चार्ज हमें पता है कितना होता है, माइनस वन, माइनस वन वो भी कितनी बार, छह बार, क्योंकि छह CN है, तो it will become plus two minus six equals to zero, plus two minus six equals to zero, so this will give you minus four. बल्कि इक्वल टू जीरो मत करो, माय मिस्टेक, क्योंकि अपन इक्वल टू एक्स कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर अभी अपन एक्स मान रहे हैं, तो plus two minus six equal to x, तो यहां पर हो जाएगा plus two minus six is minus four which is equal to x. तो देखो एक्स की वैल्यू माइनस फोर आ रही है, जो कि आनी भी चाहिए थी, क्योंकि हमने कहा था कि एक्स की वैल्यू यहां माइनस फोर प्रूफ करेंगे, तो यहां पर एक्स की वैल्यू माइनस फोर आ रही है। तो ये कॉम्प्लेक्स आयन का टोटल चार्ज हो गया।
ये जो कॉम्प्लेक्स आयन हो गया इसका ये टोटल चार्ज हो गया जिसकी वैल्यू माइनस माइनस फोर आ रही है, तो x की value here will come out to be minus four. तो अल्टीमेटली कैसे आप कॉम्प्लेक्स आयन का चार्ज निकालोगे? सिंपल सी बात है, जो उस कॉम्प्लेक्स आयन के अंदर बैठे हैं उनका इंडिविजुअल चार्ज देख लो और उसका सम कर दो। अब अंदर कौन बैठे हैं? मेटल बैठा है और लिगेंड बैठे हैं, तो मेटल का चार्ज उठाओ, लिगेंड का चार्ज उठाओ, सम कर दो, आपको नेट चार्ज मिल जाएगा। सम कर दो, आपको नेट चार्ज मिल जाएगा। तो ये आपको चार्जेस देखने को मिलेंगे। कंसेप्ट क्लियर हो गया ये वाला पार्ट का? बिल्कुल क्लियर हो गया। सिमिलरली इन द कॉम्प्लेक्स, एक और कॉम्प्लेक्स है CuNH3 whole four plus two का चार्ज दिख रहा है। कैसे दिखेगा? Copper ion carries a charge equal to plus two. Copper ion पर यहां पर चार्ज प्लस टू है। As NH3 molecules are neutral, therefore the net charge on the complex is plus two, क्योंकि यहां तो ये जीरो है, तो CuNH3 whole four के ऊपर का चार्ज हम मान लेते हैं एक्स से। कॉपर का यहां वैलेंसी प्लस टू दिखेगा, अमोनिया न्यूट्रल है तो neutral zero into four equal to x, so this implies x will be equal to plus two. This implies x equal to plus two. तो यहां पर जो x की वैल्यू आ रही है वो प्लस टू आएगी, ये हमें प्लस टू मिलेगा x की वैल्यू, ये प्लस टू होगा। कंसेप्ट क्लियर है? So this is what we are getting as the value of x which is equal to plus two. X की वैल्यू प्लस टू आएगी। कॉम्प्लेक्स आयन का चार्ज है। So, uh, plus 2 as NH3 molecules are neutral, therefore the net cha- charge on the complex is plus 2. Net charge on the complex is plus 2. तो ये plus 2 आएगा and this is what we talk about, this is how we calculate the charge on the complex ions. Clear हो गया? तो इसके चार्जेस पे कंफ्यूजन मत, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, आपको कंफ्यूजन बिल्कुल मत रखना, क्योंकि जो मेटल होते हैं उनका अपना चार्ज होता है, जो लिगेंड्स होते हैं उनके पास अपना चार्ज होता है, उनका सम कर दोगे तो पूरे कोऑर्डिनेशन एंटिटी, और जब मैं कोऑर्डिनेशन एंटिटी बोलता हूं तो मन में एक ही चीज लेकर आनी है भैया, स्क्वायर ब्रैकेट। तो पूरे स्क्वायर ब्रैकेट वाली टर्म पर एक नेट चार्ज आएगा जिसको हम charge on the complex ion घोषित करेंगे, जिसको हम charge on the complex ion घोषित करेंगे। क्लियर हो गई बात पूरे तरीके से? सेकेंड पार्ट क्लियर है? स्क्रीनशॉट लेंगे, will move to the third topic. Okay, तो यहां पर पूरा तरीके से कंसेप्ट क्लियर है। Let's move to the third topic. Third topic पर अब चर्चा करते हैं भाई, effective atomic number which is called as EAN। ये भी बहुत अलग चीज है और बहुत जरूरी चीज है, इंपॉर्टेंट चीज है। Effective Atomic Number ये बहुत अलग चीज है। Effective Atomic Number होता क्या है मैं समझा देता हूं आपको, बहुत सिंपल शब्दों में समझा देता हूं। सिडविक ने पहले बात बताया था Effective Atomic Number।
एटॉमिक नंबर हमें पता है क्या होता है, हमने, हम हमेशा बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और हम ये मानते हैं कोई भी एलिमेंट जो हो, पीरियोडिक टेबल आप चले जाओ उसमें सारे जो आपको सब्सटेंसेस दिख रहे हैं, those are elements. तो कोई भी एलिमेंट जो है उसकी पहचान उसके एटॉमिक नंबर से होती है, उसकी पहचान उसका एटॉमिक नंबर होता है। जैसे अगर कभी कोई बोले कि एटॉमिक नंबर 11, तो हमें पता है भाई वो सोडियम की बात कर रहा है, क्योंकि एटॉमिक नंबर 11 पूरी पूरी Chemistry में सिर्फ सोडियम को अलॉट किया गया और किसी को अलॉट नहीं किया गया, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 है। जब हम एटॉमिक नंबर बोलते हैं 17, 17, तो हमारी नजर में एक ही चीज आती है, that is chlorine. हमारे इमेजिनेशन में एक ही बात आती है, that is chlorine, क्योंकि जो क्लोरीन एलिमेंट है, जो क्लोरीन का एटम है, उसके पास 17 प्रोटॉन्स रहते हैं और न्यूट्रल स्टेट में 17 इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं, ये भी कह सकते हो, इसलिए उसका एटॉमिक नंबर 17 होगा। तो 17 एटॉमिक नंबर वाला जो एलिमेंट है that is chlorine, उसको हम क्लोरीन कहते हैं। तो इन एग्जाम्पल से यह समझ में आता है कि जो एटॉमिक नंबर होता है वो हर एलिमेंट की एक पहचान होती है, हर एलिमेंट की एक आइडेंटिटी होती है। उसी प्रकार, उसी प्रकार कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में भी आपके पास एलिमेंट होते हैं, खास तौर से सेंट्रल मेटल एटम। लेकिन उस सेंट्रल मेटल एटम के पास coordination compounds में कितने इलेक्ट्रॉन्स टोटली मौजूद हैं, वो उस समय उस कंपाउंड के अंदर उस मेटल का Effective Atomic Number कहलाएगा। फिर से किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में जो सेंट्रल मेटल एटम मौजूद है, जो सेंट्रल मेटल आयन वहां पर मौजूद है, उसके पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे उस समय, उस जब वो कॉम्प्लेक्स बना रहा है, तो उसको हम उसका Effective Atomic Number घोषित कर देंगे। क्या घोषित कर देंगे हम उसको? उसका effective atomic number, which is called as EAN। अब ये निकलेगा कैसे, इसकी चर्चा करेंगे, पहले समझो। In order to explain the stability of the complex, Sidgwick proposed effective atomic number abbreviated as EAN। और इससे यह भी पता चलता है कि कौन सा स्टेबल है, कौन सा अनस्टेबल है, क्योंकि जब हम स्टेबिलिटी की बात करते हैं तो हम किसी भी कॉम्प्लेक्स आयन की तरफ जब हम देखते हैं, किसी भी कॉम्प्लेक्स आयन में हम देखते हैं एक मेटल को, तो उस मेटल का एटॉमिक नंबर अगर नोबल गैस के बराबर आ रहा है, खासतौर से कौन सा Effective Atomic Number अगर उसका नोबल गैस के बराबर आ रहा है, तो हम उसे घोषित कर देंगे कि भैया ये एटम स्थिर है, ये एटम स्टेबल है, मतलब ये पागल नहीं है। क्योंकि Chemistry में दो लोग हैं, एक पागल और एक नॉर्मल। पागल मतलब कौन? जिनका अठा-, जो एटॉमिक नंबर है उस हिसाब से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो हमने कह दिया भैया ये सब तो पागल है, ये सब तो एटॉमिक नंबर रखते ही नहीं है, मतलब ये सब स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन रखते ही नहीं है। बट then इसी कैटेगरी में हमारे पास एक और चीज है जो स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रखते हैं।
जैसे हम पीरियोडिक टेबल की चर्चा करें तो छह एलिमेंट होते हैं, आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ। छह एलिमेंट कौन से? Helium, neon, argon, krypton, xenon और radon. Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये छह एलिमेंट होते हैं। ये छह ही दुनिया में स्थिर है, नॉर्मल है। ये छह हमें कैसे याद रखने? हीना और करीना का एक्सरे रंगीन। हमें कैसे याद रखने? हीना और करीना का एक्सरे रंगीन, हमें ऐसे याद करने। और ये छह ही एलिमेंट है जो दुनिया में स्थिर है, स्टेबल है, कहने को नॉर्मल है। क्यों? क्योंकि इनके आउटर मोस्ट शेल में ऑक्टेट रूल फॉलो हो रहा है। इनके आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे, हीलियम में दो देखने को मिलेंगे तो वो ड्यूप्लेट रूल फॉलो कर लेगा, बाकी सब में आठ इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे तो वो ऑक्टेट रूल फॉलो कर लेगा, और इनको हम स्थिर कहेंगे। बाकी सारे एलिमेंट्स जितने भी हो, जितने भी हो, इन छह के अलावा, इन छह के अलावा आप समझ लो लगभग लगभग 121 एलिमेंट, 122 एलिमेंट और है, वो सब पागल है, वो सब पागल है, वो स्थिर है ही नहीं, वो अनस्टेबल है, वो पगले हैं, इसलिए कभी भी किसी से भी कहीं से भी रिएक्ट कर जाएँगे। इधर चलेगा इससे रिएक्ट कर लिया, इधर चलेगा इससे रिएक्ट कर लिया, इधर चलेगा इससे, किसी से भी रिएक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अनस्टेबल है भाई, और अनस्टेबल होते हैं पागल, और रिएक्ट कर लेते हैं। जैसे सिंपल सी बात अगर मैं आप लोगों से पूछूँ कि आप एक मार्केट में घूम रहे हो, विंडो शॉपिंग कर रहे हो, नॉर्मली घूम रहे हो, वॉक करते हुए चल रहे हो स्ट्रीट पर, थोड़ी दूर पर एक नॉर्मल आदमी खड़ा है और उसके आगे थोड़ी दूर पर एक पागल आदमी खड़ा है, तो मेरे को बताओ ईमानदारी से, किसके बगल से गुजरने में डर लगेगा? किसके बगल से गुजरने में ज्यादा डर लगेगा? तुम कॉन्शियस हो जाओगे। ऑब्वियसली जब कोई पागल आदमी के बगल से गुजरोगे तो थोड़ा कॉन्शियस होकर गुजरोगे, क्या भरोसा कुछ कर दे हरकत, मार्केट में, भरी मार्केट में बेइज्जती हो जाए, क्योंकि पागल का कोई भरोसा नहीं है, वो अनस्टेबल है, वो फोकट में हमसे रिएक्ट कर सकता है, हमसे रिएक्ट कर सकता है। Chemistry में भी जितने पागल एलिमेंट्स होंगे वो रिएक्ट करते हैं और वही करते हैं। अब कौन पागल है? इन छह को छोड़ दो तो सब पागल हैं, बस ये छह हैं जो नॉर्मल है, तो ये हमसे रिएक्ट नहीं करेंगे। क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई बात? तो ये जो एलिमेंट्स हैं ये इनर्ट एलिमेंट्स हैं, ये रिएक्ट नहीं करेंगे, और इसलिए हम इन सारी गैसेस को एक नाम देते हैं which is called as noble gases. हालाँकि इसमें एक ऑर्गेनेसन भी आता है, ऑर्गेनेसन भी इसमें मौजूद रहेगा, लेकिन उसकी हम बात नहीं करते क्योंकि वो थोड़ा सा रेडियो एक्टिविटी की तरफ चला जाता है। बाकी इन छह की छह गैसेस को हम नोबल गैसेस कहते हैं। नोबल वर्ड समझ गए ना? नोबल हम कहते हैं ना यार वो आदमी कितना नोबल है, कितना शरीफ, कितना सीधा, किसी दुनिया से लेना देना ही नहीं उसको, ना किसी को बोलता है, ना किसी से बात करता है, ना किसी के झगड़े लपड़े में पड़ता है, कुछ नहीं करता, नोबल आदमी है बहुत। तो ये वही है, ये गैसेस किसी से रिएक्ट ही नहीं करती, तो इनको घोषित कर दिया कौन सी गैसेस? Noble gases.
और अब हमारे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में जो भी मेटल एटम, जो भी मेटल एटम इन नोबल गैसेस के कॉन्फ़िगरेशन को फॉलो कर लेगा, इन नोबल गैसेस के कॉन्फ़िगरेशंस को फॉलो कर लेगा, हमारे लिए वो मेटल एटम स्टेबल घोषित हो जाएगा। हम उसे यह मान लेंगे कि उसका स्टेबिलिटी एक है, उसमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में वो एक स्टेबल मौजूद हो जाएगा, मतलब स्टेबल की तरह मान लिया जाएगा। सर हमें कैसे पता चलेगा कि वो मेटल एटम इनका कॉन्फ़िगरेशन फॉलो कर रहा है? भैया उसके लिए ही तो आपको ये टॉपिक पढ़ा रहे हैं, Effective Atomic Number. ये बात आपको Effective Atomic Number से पता चलेगी। Are you getting my point? ये बात आपको किससे पता चलेगी? इसी टॉपिक के हेडिंग से, यानी कि Effective Atomic Number से यह बात पता चलेगी, जिसको आप शॉर्ट में ean कहते हो। इस ean से आपको ये सारी बातें पता चलेंगी। अब इसी को हमें कैलकुलेट करना है, इसी को हमें समझना है कि हम ean कैसे कैलकुलेट करें। इसी Effective Atomic Number को हम समझेंगे। अब सवाल उठता है कि ये Effective Atomic Number हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? मतलब हमें ये नंबर अगर कैलकुलेट करना है Effective Atomic Number, तो हम इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे? ये होता क्या है, मतलब कैलकुलेशन कैसे होगा? तो basically it is defined as, देखेंगे डेफिनेशन समझेंगे भाई, resultant number of electrons with the metal atom or ion after gaining electrons from the donor atoms of the ligand. After getting, uh, the electrons from the donor atoms, यानी कि ligand से जब इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो मेटल एटम के पास टोटल इलेक्ट्रॉन जब कितने होंगे वो उसका Effective Atomic Number होगा। सिंपल शब्दों में किसी भी मेटल के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं जब वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बना रहा है, यानी कि जब वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, तो उस समय इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, ये उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाएगा। ये उसका क्या कहलाएगा? ये उसका Effective Atomic Number कहलाएगा, not coordination number, ये उसका Effective Atomic Number कहलाएगा। क्लियर हो गया? तो Effective Atomic Number क्या हो गया? बहुत सिंपल शब्दों में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। और टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं वो डोनर एटम से इलेक्ट्रॉन मिलने के बाद भी की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। Total number of electrons, total number of electrons from, total number of electrons from या after After getting electrons from donor atoms, after getting electrons from donor atoms, after getting electrons from donor atoms. तो डोनर एटम से इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद, डोनर एटम से इलेक्ट्रॉन, डोनर कौन है? लिगेंड है, लुईस बेस है, उससे इलेक्ट्रॉन लेने के बाद, उससे इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद सेंट्रल मेटल के पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, ये उसका Effective Atomic Number होगा। This is called as its effective atomic number. So the effective atomic number EAN generally coincides with the atomic number of next inert gas except in some cases. और वो नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन से बिल्कुल, अ, कोइंसाइड करेगा। मतलब जो भी Effective Atomic Number मेटल का आएगा उसको आप देखोगे कि वो बिल्कुल नोबल गैस के पास जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उससे कोइंसाइड करेगा। मतलब जितने नोबल गैसेस के पास इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये नोबल गैसेस हैं, इनके पास जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उसी वैल्यू से कोइंसाइड करेगा हमारा मेटल का एटॉमिक नंबर, मेटल का Effective Atomic Number. क्लियर हो गया? हालाँकि कुछ ऐसे केसेस है जहाँ नहीं भी करेगा, लेकिन ज्यादातर केसेस में, एक्सेप्शन तो हर जगह है Chemistry में, लेकिन ज्यादातर केसेस में मेटल का जो, अ, Effective Atomic Number है वो नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन के बराबर का आएगा। अब कैसे कैलकुलेट करना है उस पर अपन बात कर लेते हैं, कुछ एग्जांपल्स की अपन चर्चा कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अपन इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और याद रखेंगे Effective Atomic Number सिडविक ने बताया था, और इससे हमें स्टेबिलिटी का आइडिया लगता है, क्योंकि जो भी नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन के बराबर का एटॉमिक नंबर रखेगा मतलब वो स्टेबल होगा, क्योंकि नोबल गैसेस उस नंबर पे स्टेबल होती हैं। तो मतलब मेटल के पास भी जब उतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जब वो लिगेंड से लोन पेयर एक्सेप्ट कर लेंगे, लिगेंड जब उसे डोनेट कर देगा, तो उसके पास भी अगर उतने ही एटॉमिक नंबर होंगे तो ये स्टेबिलिटी को दर्शाएगा। इससे मॉलिक्यूल्स में स्टेबिलिटी नजर आएगी, क्योंकि नोबल गैसेस में भी स्टेबिलिटी तब नजर आती है। एग्जाम्पल देख लेते हैं और कैलकुलेशन देख लेते हैं। पहले तुम इसका स्क्रीनशॉट ले लो पूरे का, तो स्क्रीनशॉट ले लो भैया इसका पूरे का, क्योंकि अब अपन कुछ एग्जाम्पल देखने वाले हैं। तो एग्जाम्पल पर यहां चर्चा करते हैं भाई, एग्जाम्पल को यहां देखते हैं, मतलब how to calculate EAN, calculation of EAN. So this is about calculation of effective atomic number. So effective atomic number can be calculated by the following relation, EAN equal to Z, where atomic number of the metal, Z जो होगा वो कैसे निकलेगा देखेंगे। Atomic number of metal, atomic number जो उस मेटल का है वो atomic number of metal minus number of electrons lost in the ion, number of electrons जितने लॉस्ट हो रहे हैं आयन फॉर्मेशन में वो minus number of electrons lost in ion formation, ion के फॉर्मेशन के दौरान जितने इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट हो रहे हैं वो, plus number of electrons gained from the donor atoms of the ligand. तो जो donor atoms number of electrons देगा उसको ऐड करेंगे, तो plus number of electrons gained from donor atoms of ligand, from donor atoms of ligands. तो जो भी लिगेंड का डोनर एटम होगा उससे इलेक्ट्रॉन कितने गेन हो रहे हैं वो ऐड करना है। तो ये आपका Z का फॉर्मूला बन जाएगा। This is your formula for Z which is known as effective atomic number. This is Z which is known as effective atomic number. तो ये आपको Z मिलेगा जो Effective Atomic Number के तौर पर मिलने वाला है। एटॉमिक नंबर मेटल का जो है वो minus number of electrons lost in the ion formation, कितना इलेक्ट्रॉन लॉस्ट हो रहा है आयन फॉर्मेशन में, plus number of electrons gain from donor atoms of ligand, plus number of electrons gain from donor atoms of ligand. तो डोनर एटम्स ऑफ लिगेंड से कितने इलेक्ट्रॉन वो डोनेट कर रहा है, ये उसका ean का कैलकुलेशन होगा। अब कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। तो अगर मैं एटॉमिक नंबर को मान लूं, आ, कि ये x होगा, ठीक है, number of electrons lost in the ion formation, ये ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, तो ये oxidation number होगा बेसिकली, ये oxidation number होगा, ये ON मान लेते हैं, और number of electrons gain from donor atoms मान लेते हैं Y है। तो हमारे पास ean का एक फॉर्मूला बन गया, यानी कि Z will be equal to X minus oxidation state plus Y। ये याद रखेंगे। हालांकि ये इन जनरल मैं अपने लिए बता रहा हूं क्योंकि मैंने एटॉमिक नंबर को X से डिनोट करा है, oxidation number को OS बोल रहे हैं, ON बोल सकते हो या OS बोल सकते हो, and number of electrons gain from donor atoms of ligand is Y। तो ये Y हो गया, ये OS हो गया, ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया, और ये आपका X हो गया। तो X minus OS plus Y। Clear हो गया, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, पहले स्क्रीनशॉट ले लेंगे इसका पूरे पार्ट का, फिर एग्जाम्पल देखते हैं कुछ। ओके, तो एग्जाम्पल देखते हैं भाई इसी के साथ कुछ यहां पर। Now so EAN of some species, effective atomic number of some species, यहां पर देखेंगे। कॉम्प्लेक्स आपके पास ये है cobalt NH3 whole six Cl three, oxidation state metal ion का कितना है, प्लस थ्री है, ये ऑक्सीडेशन स्टेट है। अब ऑक्सीडेशन स्टेट पहले कैसे निकाला तुम देख लो, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स मान लो, अमोनिया में पता है न्यूट्रल होता है तो इसका जीरो हो जाएगा, प्लस जीरो, और Cl3 का माइनस थ्री हो जाएगा, क्योंकि एक क्लोरीन का माइनस वन होता है तो तीन Cl है तो माइनस थ्री इक्वल टू जीरो, क्योंकि टोटल चार्ज जीरो है, तो x की वैल्यू यहां से आ जाएगी प्लस थ्री, तो प्लस थ्री इसका ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया। एटॉमिक नंबर मेटल का Z यानी कि 27 है, मतलब एटॉमिक नंबर जो कोबाल्ट का है वो 27 है। कोबाल्ट का जो एटॉमिक नंबर है वो 27 होता है, क्योंकि scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt 27 पे आता है, तो 27। और कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है। क्यों 6 है? क्योंकि 6 अमोनिया उसको अपना लोन पेयर डोनेट कर रहा है। 6 अमोनिया यानी कि 6 अमोनिया में जो नाइट्रोजन एटम बैठा है वो लोन पेयर डोनेट कर रहा है, 6 नाइट्रोजन एटम वो डोनेट कर रहा है। तो इसका मतलब ये हो गया सिक्स इंटू टू, बारह इलेक्ट्रॉन उसे लोन पेयर के थ्रू मिल रहे हैं, 12 इलेक्ट्रॉन उसे कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू मिल रहे हैं। तो टोटल क्या हो गया देखेंगे, 27 एटॉमिक नंबर माइनस 3 oxidation state plus 6 coordinate bond, और एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड से 2 इलेक्ट्रॉन मिलते हैं तो 6 से 12 मिलेंगे। 27 minus 3 plus 12, 24 plus 12 that is equal to 36। ये हो गया आपका 36। तो ये हो गया 24 plus 12 that is equal to 36। तो 36 आ गया, which is your krypton's noble gas configuration. मतलब क्रिप्टॉन का एटॉमिक नंबर 36 होता है। तो देखो क्रिप्टॉन के एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन एटॉमिक नंबर के कोइंसाइड कर रहा है, इसका Effective Atomic Number स्टेबल होगा, क्योंकि क्रिप्टॉन के पास जब 36 इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वो स्टेबल होता है। हमारे पास यहां जो मेटल है, इस कॉम्प्लेक्स में जो हमारा मेटल है कोबाल्ट, उसके पास भी 36 इलेक्ट्रॉन है तो वो भी स्टेबल होगा, वो भी स्टेबल होगा। Effective Atomic Number से हमें यह पता चलता है। क्लियर हुआ? Effective Atomic Number से हमें क्या पता चल रहा है कि मेटल एटम के पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, और जनरली ये देखने को मिलेगा कि जो इलेक्ट्रॉन की वैल्यू निकलेगी Effective Atomic Number हम उसे कहेंगे, और वो वैल्यू नोबल गैसेस उनके पास जो इलेक्ट्रॉन का नंबर होता है उससे कोइंसाइड करेगी, बिल्कुल सेम आएगी। तो जब वो नोबल गैसेस उस इलेक्ट्रॉन को रखकर स्टेबल हो सकती हैं तो मतलब हमारा मेटल जो इस कॉम्प्लेक्स में है वो भी स्टेबल होगा। फिर क्लियर हो गई बात। एक और एग्जांपल लेते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं। K four F E C N whole six, इसका मैं बता देता हूं, K four F E C N whole six, ये सेकंड एग्जांपल है। यहां सारे कैलकुलेशन मैं आपको बताता हूं। So this is K four F E C N whole six. पहले सबसे, सबसे पहले इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी, एफ ई की, ये मेटल है तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट मान लेते हैं एक्स। तो we have plus four plus x minus one छह बार, क्योंकि साइनाइड की वैलेंसी होती है माइनस वन। इसकी प्लस फोर क्यों हुई ये भी देख लो, क्योंकि पोटेशियम प्लस वन होता है और पोटेशियम कितने चार है, तो plus one into four times, plus Fe is X तो X प्लस CN की माइनस वन कितनी बार, छह बार, इक्वल टू जीरो, क्योंकि टोटल चार्ज जीरो है। तो यहां से हो जाएगा क्या, plus four plus x minus six equals to zero, तो यहां से हो जाएगा x minus two equals to zero, तो यहां से हो जाएगा x की वैल्यू टू, तो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आ गई, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आ गई, ये OS हो गया, ठीक है। Fe का एटॉमिक नंबर, Fe का एटॉमिक नंबर 26 होता है, जो कि X हो गया 26। और कोऑर्डिनेट बॉन्ड यानी कि Y की वैल्यू, Y यानी कि कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन्स थ्रू कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो होते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर नहीं, इलेक्ट्रॉन्स थ्रू कोऑर्डिनेट बॉन्ड कितने होंगे, 6, और एक से आपको दो इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तो it will be 6 into two, that is 12। तो निकाल लेते हैं ean, तो निकाल लेते हैं यहां पर ean, तो EAN is equal to X minus O S plus Y. X कितना है 26 minus oxidation state is 2 plus Y is 12, तो plus Y is 12। 26 minus 2 is 24, 24 plus 12 is 36, which is krypton's configuration, मतलब क्रिप्टॉन के पास इतना 36 इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसका भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब Effective Atomic Number जो है वो 36 आएगा। इसका भी जो एटॉमिक नंबर है, Effective Atomic Number, वो 36 आएगा, जो कि क्रिप्टॉन के एटॉमिक नंबर के बराबर है। तो मतलब क्रिप्टॉन स्टेबल, तो फिर ये कॉम्प्लेक्स भी हमारा स्टेबल, या कह लो इस कॉम्प्लेक्स में बैठा मेटल हमारा स्टेबल। मेटल स्टेबल होगा तो कॉम्प्लेक्स भी स्टेबल होगा, ये तरीके से। समझ में आया, क्लियर हो गया। अगली बात करते हैं निकल टेट्राकार्बोनिल NiCO4 CO whole 4, अगले कॉम्प्लेक्स की बात करते हैं। तो this is third, this is third nickel tetracarbonyl NiCO whole 4, nickel tetracarbonyl. अब यहां देखेंगे निकल टेट्राकार्बोनिल को, Ni की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते सबसे पहले X, तो X प्लस मेटल कार्बोनिल है, हम ऊपर स्टार बना के लिख चुके हैं कि मेटल कार्बोनिल्स की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा जीरो होती है। मेटल कार्बोनिल में मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा जीरो होती है। ऊपर स्टार बनाकर ये पॉइंट लिखा है हमने कि मेटल कार्बोनिल में मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा जीरो होती है, तो वो जीरो हो गई, एक्स की वैल्यू जीरो हो गई, ठीक है। एटॉमिक नंबर, ये ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई। एटॉमिक नंबर निकाल लेते हैं, जो कि मैं एक्स से डिनोट कर रहा हूं अभी फिलहाल। वो निकल का कितना होगा? 27, sorry 28, my mistake, 28। Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt और निकल 28, तो this will be 28। And, uh, Y की वैल्यू क्या होगी? Y, number of electrons from ligands, gain from ligands, ligand से कितने इलेक्ट्रॉन गेन कर रहे हैं ये कैसे निकलेगा? Y की वैल्यू कैसे निकलेगी? Y की वैल्यू देखेंगे यहां पर, Y की वैल्यू, Y की वैल्यू देखेंगे यहां पर, तो Y की वैल्यू निकलेगी कितने हैं? 4, और एक कार्बोनिल एक लोन पेयर देता है, तो मतलब 4 कोऑर्डिनेट बॉन्ड, लेकिन कहना चाहिए 4 कोऑर्डिनेट बॉन्ड मतलब 2 लोन पेयर, क्योंकि एक से आपको 2 लोन पेयर मिल रहा है, तो 4 से 2 यानी कि 8 इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे। 2 इलेक्ट्रॉन मिलते हैं ना एक बॉन्ड में, तो 4 बॉन्ड बनेंगे ना, 4 बॉन्ड बनेंगे तो 2 इलेक्ट्रॉन एक बॉन्ड से, तो टोटल इलेक्ट्रॉन 8 इलेक्ट्रॉन, तो Y की वैल्यू 8 हो गई। अब निकाल लो आप EAN, effective atomic number, तो EAN is equal to X minus OS plus Y, X minus OS plus Y, तो Effective Atomic Number कितना आ जाएगा? X की वैल्यू बोलें कितनी है, X मतलब ये एटॉमिक नंबर की वैल्यू 28 माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है 0 plus Y that is 8, तो 28 minus 0 plus 8 is again 36, which is your atomic number of krypton. तो क्रिप्टॉन के एटॉमिक नंबर के बराबर आएगा, सारे क्रिप्टॉन के बराबर ही आ रहे हैं अभी फिलहाल, तो ये भी 36 आपका क्रिप्टॉन के बराबर है। This is also krypton. Clear हो गए ये तीनों। Next K two P T C L six, K two P T C L six platinum है, इसमें हमारा जो मेटल है वो प्लैटिनम है, तो K two P T C L six को भी देख लेते हैं, यहां पर देखेंगे अब। So this is fourth K two P T C L six, K two P T C L six, ठीक है। अब क्या करें, सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं, इसको मान लेते हैं एक्स, तो K प्लस वन होता है, कितने पोटेशियम है 2, तो plus one into two plus P T के oxidation state X plus C L की कितनी है माइनस वन, कितनी बार लेंगे 6 बार, इक्वल टू 0, तो plus two plus x minus six equals to zero, so this implies x minus four equals to zero, this implies x की वैल्यू कितनी आ गई 4। ऑक्सीडेशन स्टेट निकल गई, एक्स की वैल्यू 4। एटॉमिक नंबर Atomic number of Pt 78, atomic number जिसको हम कैपिटल एक्स से डिनोट कर रहे हैं अभी फिलहाल के लिए, तो वो कितना है? अ, फिलहाल के लिए वो है हमारे पास प्लैटिनम के लिए 878। प्लैटिनम का एटॉमिक नंबर 78 होता है, तो 878, तो एटॉमिक नंबर 78। एंड लास्ट थिंग क्या हम निकालने वाले हैं? एटॉमिक नंबर 78 निकाल लिया, एक्स की वैल्यू 4 निकल गई, अब हमें वाई निकालना है। What is Y? Number of electrons gain through coordinate bond. Coordinate bond के थ्रू कितने इलेक्ट्रॉन्स इसे मिले हैं, तो उसके लिए कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है ये देख लो, जितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बना रहा है इंटू 2 कर दो, क्योंकि एक बॉन्ड में 2 इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, क्योंकि पूरा का पूरा लोन पेयर आ जाता है, तो एक बॉन्ड में 2 इलेक्ट्रॉन। तो हमें ये देखना है कि हमें ये देखना है कि कितने, अ, जो बॉन्ड्स है कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स वो कितने, तो इंटू 2 कर देंगे, तो कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स दिख रहे हैं यहां पर देखेंगे, कितने क्लोरीन है, 6, और chlorine is a monodentate ligand. Monodentate मतलब एक एक लोन पेयर डोनेट कर सकता है, एक डोनर एटम इसके पास होता है, तो 6 Cl है तो 6 डोनर एटम मतलब 6 बॉन्ड, और 6 बॉन्ड मतलब टोटल इलेक्ट्रॉन्स विल बी 12, तो 6 इंटू 12 दैट इज 12 इलेक्ट्रॉन्स। निकाल लें यहां पर Effective Atomic Number. तो यहां पर अब Effective Atomic Number अपन निकाल लेंगे विच इज ean, जो क्या होगा X minus O S plus Y. X मतलब atomic number 78, oxidation state is minus four, plus Y is 12, तो 78 माइनस 4 इज 74, 74 में 12 और जोड़ेंगे 86, which is the atomic number of radon, another noble gas. तो यहां पर अब क्रिप्टॉन नहीं आई, थोड़ा सा बदलाव हो गया है, लेकिन जो आई है वो रेडॉन है, जो कि अगेन नोबल गैस है। रेडॉन भी भैया हमारी नोबल गैस है, ये आपको दिखेगा, रेडॉन भी हमारी नोबल गैस है, ये रेडॉन, अभी ये क्रिप्टॉन था ये, तो रेडॉन हमारी नोबल गैस है। क्लियर हो गया? तो यहां पर आपको 86 रेडॉन की नोबल गैस मिल रही है, दिस इज नोबल गैस 86 जो रेडॉन की नोबल गैस है। क्लियर हो गया? तो ये सारे मॉलिक्यूल्स जो होंगे स्टेबल होंगे, क्योंकि इसमें जो मेटल के पास इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि उनका Effective Atomic Number बता रहे हैं, वो वही Effective Atomic Number बता रहे हैं जो नोबल गैसेस का एटॉमिक नंबर है। यानी कि जो भी नोबल गैसेस है उनका जो एटॉमिक नंबर है वही यहां पर इनका Effective Atomic Number होगा। क्लियर हो गई बात? लास्ट एग्जांपल और बच गया है जो कि K three F E C N whole six है। देखो K four F E C N whole six है और ये K three F E C N whole six है। हालांकि इसमें नोबल गैस नहीं आएगा क्योंकि के फोर में आ चुका है, बट ठीक है, ये भी ये एक्सेप्शन केस होगा, बट इसमें भी हम Effective Atomic Number निकाल सकते हैं, तो इसको भी कैलकुलेट करते हैं K three F E C N whole six. तो नेक्स्ट एग्जाम्पल इज, यहां पर देखेंगे, नेक्स्ट एग्जाम्पल इज फिफ्थ, और फिफ्थ एग्जांपल कौन सा है हमारे पास? K three F E C N whole six. Let the oxidation state of Fe be X. पहले ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं, तो K की प्लस वन और कितने K हैं? तीन, तो plus one into three plus Fe की oxidation state X plus cyanide की माइनस वन और कितने साइनाइड है? छह, तो plus one into six equals to zero. So this implies plus three plus x minus six equals to zero. This implies x की वैल्यू आ गई थ्री, तो x की वैल्यू प्लस थ्री आ गई, ठीक है, स्मॉल x की। अब एटॉमिक नंबर जो कैपिटल X होता है that is 26। Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, iron 26वें नंबर पर आया, तो एटॉमिक नंबर Fe का कितना हो गया? 26। और क्या निकालते हैं अपन? Y, तो Y निकाल लो। Y will be your number of electrons gained through coordinate bond. कितने इलेक्ट्रॉन्स उन्हें मिले कोऑर्डिनेट बॉन्ड के through, gain through coordinate bond. कितने इलेक्ट्रॉन्स मिले, तो वो कैसे मिलेगा? कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है into two, coordinate bonds into two, मतलब इसका अगर फॉर्मूला अभी तक अपन ने देख लिया है तो this is coordinate bond into two. अब कोऑर्डिनेट बॉन्ड कितने बन रहे हैं? साइनाइड मोनोडेंटेट है, मतलब एक डोनर एटम होता है उसके पास एक बार में, तो वहां पर है तो दो डोनर एटम, लेकिन एक बार में कोई एक ही डोनेट करेगा, तो साइनाइड में एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा और साइनाइड है छह, तो छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और एक बॉन्ड के थ्रू दो इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, तो छह बॉन्ड के थ्रू सिक्स इंटू टू यानी कि बारह इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, तो ये बारह इलेक्ट्रॉन हो गया। हम निकाल लेते हैं भाई E A N, effective atomic number क्या होता है formula? X minus O S plus Y. X atomic number 26, oxidation state is plus three यानी कि माइनस थ्री प्लस ट्वेल्व। अब 26 minus three is 23, 23 plus twelve is 35, तो ये जस्ट बच गया क्योंकि 36 आता तो ये अगेन क्रिप्टॉन हो जाता, लेकिन 35 हो गया Effective Atomic Number. तो इसका एटॉमिक नंबर नोबल गैस के नंबर के बराबर तो नहीं है, 35 आ रहा है, लेकिन ये एक्सेप्शन है क्योंकि ये मॉलिक्यूल भी स्टेबल है, क्योंकि ये एग्जिस्ट करता है। तो K three F E C N six भी आपको मिलेगा। हालांकि K three F E C N six से ज्यादा stability K four F E C N six में है, क्योंकि के फोर वाले में एकदम 36 आ रहा है जो कि क्रिप्टॉन के बराबर है।
लेकिन के थ्री वाले में 35 आ रहा है जो कि क्रिप्टॉन से एक कम है, ठीक है ना। बट फिर भी, फिर भी ये भी स्टेबल माना जाएगा क्योंकि ये एक्सेप्शन का केस हो गया। और जनरली, अ, जनरली तो ये लोग सब नोबल गैस के एटॉमिक नंबर के बराबर आएगा Effective Atomic Number मेटल का, लेकिन कुछ केसेस में एक्सेप्शन भी होगा जहाँ मेटल का Effective Atomic Number noble gases के एटॉमिक नंबर के बराबर नहीं आएगा, बट फिर भी वो कंपाउंड, वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड स्टेबल होगा, फिर भी वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड स्टेबल होगा। कहानी क्लियर हो गई? ये हमने कुछ एग्जांपल्स देखे इसके थ्रू। तो अल्टीमेटली Effective Atomic Number भी हमें संपट पड़ गया है और ये भी समझ आ गया है कि हम Effective Atomic Number को कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं। And this is how we can calculate the Effective Atomic Number. तो इस तरीके से हम Effective Atomic Number को कैलकुलेट कर सकते हैं, कैलकुलेट कर पा रहे हैं Effective Atomic Number को, ठीक है। अगेन मैं फॉर्मूला एक बार और बता देता हूं, जितने लोगों को डाउट हो वो फॉर्मूला एक बार और देख ले प्रॉपर ढंग से। तो Effective Atomic Number will be equal to, सबसे पहले atomic number of metal, so it's always equal to atomic number of metal minus oxidation state of metal, oxidation state of metal plus number of electrons loss or gain by atoms, number of electrons lost or gained, sorry, number of electrons gained, not lost. Metal को तो लोन पेयर मिलेगा ना, हमेशा वो एक्सेप्ट करेगा ना, तो number of electrons gain by metal through coordinate bond, metal through coordinate bond, through coordinate bond. Clear हो गया? ये होता है EAN, which is called as Effective Atomic Number, which is called as Effective Atomic Number. ये फॉर्मूला होता है जो सबसे ज्यादा जरूरी और इंपॉर्टेंट है। और हो सकता है ean पर क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, ean पर क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाता है, तो बिल्कुल हो सकता है कि ean पर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए, डायरेक्ट क्वेश्चन मिल जाए, क्योंकि आपको कुछ कंपाउंड दे देंगे और बोलेंगे बताओ इसमें सेंट्रल मेटल एटम का ean निकालो, Effective Atomic Number. और याद रखना ये बात, Effective Atomic Number हमेशा सेंट्रल मेटल एटम का होता है। It is always calculated of, it is always calculated of calculated for central metal atom, central metal atom. It is always calculated for central metal atom. तो सेंट्रल मेटल एटम के लिए ये हमेशा कैलकुलेट होगा। This is what we called as effective atomic number, EAN. Central metal atom के लिए it will be always calculated. तो सेंट्रल मेटल एटम के लिए आपको ये कैलकुलेट करना पड़ेगा पूरा पार्ट, ठीक है। तो Effective Atomic Number का फॉर्मूला याद रखना। हो सकता है तुम्हें, अ, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है Effective Atomic Number पे, पूरे पूरे चांसेस है, बट नहीं भी आया तो किसी थ्योरी में ये जरूर आपको इस्तेमाल हो जाएगा, तो इसलिए Effective Atomic Number पता होना चाहिए। तो with that we have gone through with everything, like हमें सब चीजें पता चल गई, चाहे वो oxidation number हो, चाहे कोऑर्डिनेशन नंबर हो, चाहे चार्ज ऑन, uh, कोऑर्डिनेशन एंटिटी हो, चाहे हमारा Effective Atomic Number हो। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लो इस पूरे पार्ट का, क्योंकि हमने स्क्रीनशॉट्स नहीं लिए हैं। लाइक Effective Atomic Number यहां से शुरू हुआ है तो इसका तो ले लिया था, इसका स्क्रीनशॉट ले लो पहले पार्ट का। दूसरा भैया इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तीसरा यहां पर स्क्रीनशॉट लेंगे, यहां पर कैलकुलेशंस किए थे, जो एग्जांपल्स हमारे सामने थे उसके Effective Atomic Number के कैलकुलेशंस हमने किए थे। फिर यहां पर दूसरे एग्जांपल्स के कैलकुलेशन किए थे, इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे, यहां पर भी हमने कैलकुलेशंस किए थे। और फिर यहां पर हमने फॉर्मूला लिखा था, यहां पर लास्ट फॉर्मूला लिखा था, तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। फॉर्मूला भूलना नहीं है, फॉर्मूला वैसे अब तक याद हो चुका होगा क्योंकि जितने एग्जांपल्स हमने अभी तक देखे उसमें सब में हमने फॉर्मूले की बात कर ली है। क्लियर हो गया? तो फॉर्मूला हमने अभी तक इतनी प्रैक्टिस कर चुके हैं कि अभी तक याद हो चुका होगा, बट भूलना भी नहीं है, ठीक है। तो यहां पर हमारा पूरे तरीके से कंप्लीट होता है coordination number, oxidation number, effective atomic number and charge on the species. हालांकि कोऑर्डिनेशन नंबर हमने पिछले वीडियो में देख लिया था और इसमें हम लोगों ने इन सब चीजों की चार्जेस की बात की है। अब जो अगला वीडियो होगा उसमें हम लोग वर्नर थ्योरी की बात करने वाले हैं, यानी कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को लेकर जो सबसे पहली थ्योरी थी उसका जिक्र करेंगे हम अपने अगले वीडियो में, जिसका नाम होगा वर्नर थ्योरी। और इनफैक्ट ये सबसे पहली थ्योरी है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की, मतलब वैलेंस बॉन्ड से भी पहले आ गई। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आगे चल के एक थ्योरी पढ़ोगे, वो लेटेस्ट थ्योरी है, लेकिन जो सबसे पहली और पुरानी थ्योरी है कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस को लेकर, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स को लेकर, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट्स को लेकर, वो वर्नर थ्योरी है जो कि वर्नर साहब ने दी थी, जिसका जिक्र हम अपने अगले वीडियो में करेंगे। बाकी अगर आप यूट्यूब पर कोई लेक्चर्स मिस आउट कर जाते हो या यूट्यूब पर आपको कोई सीक्वेंस नहीं मिलता है, जैसे आप कोई चैप्टर स्टार्ट करते हो तो उसका सीक्वेंस आपको समझ में नहीं आता है, क्योंकि होता क्या है, देखो यूट्यूब पर मैं आपको बताता हूं कि यूट्यूब पर जब आप जाते हो तो आपको इतना सारा कंटेंट मिलता है कि कभी आपको समझ नहीं आता कि यार शुरू कहां से करना है चैप्टर और खत्म कहां पे करना है। जैसे आप कोई टॉपिक से कोई वीडियो सर्च करो यूट्यूब पर, आपको उस टॉपिक से भटेरो वीडियोस मिल जाएंगे। आपने कोई वीडियो उठाया, उसको देखा, आपको समझ में भी आ गया, लेकिन अब आपको यह नहीं समझ में आता कि इस वीडियो को देखने के बाद हम अगला टॉपिक कौन सा पढ़े, या इस वीडियो से पहले टॉपिक कौन सा पढ़ के आना चाहिए था, या अगर हमने कोई थ्योरी पढ़ी है तो जब तक उसके क्वेश्चन नहीं लगाएंगे तब तक तो टॉपिक माना नहीं जाएगा हंड्रेड परसेंट कि हमें आ गया है। तो हमें कोई क्वेश्चन दे दे, कोई कोई क्वेश्चन मिल जाए तो वो क्वेश्चन कहां से मिलेंगे, वहां यूट्यूब फैल जाता है, क्योंकि आपको कोई वीडियो वो सजेस्ट नहीं करता कि अब इसके क्वेश्चन से यहां पर आप यहां पर देख लो, या वो कोई लिंक नहीं बना देता कि यार ये शीट है ये डाउनलोड कर लो, कुछ ऐसा आपको मिलता नहीं है यूट्यूब पर। आपको टॉपिक वाइज बस वीडियो मिल जाएंगे जो भी आप मैनुअली सर्च करोगे, लेकिन वो सीक्वेंस कहीं ना कहीं मिसिंग रहेगा हमेशा। तो इस समस्या से निजात पाने का एक बेहतरीन और सबसे सरल उपाय यह है कि आप सारे लेक्चर्स को Magnet Brains की वेबसाइट पर आकर देख सकते हो। वेबसाइट पर आपको प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड और ऑर्गेनाइज्ड कोर्स मिलता है, प्रॉपर सीक्वेंस में पूरा कोर्स मिलता है। आप चैप्टर की लिस्टिंग देखोगे आपको प्रॉपर लिस्टिंग मिलेगी, आप जो टॉपिक्स की लिस्टिंग देखोगे आपको पूरी टॉपिक की लिस्टिंग मिलेगी, प्रॉपर सीक्वेंस मिलेगा। यहीं आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, यहीं ncert के इंटेक्स्ट क्वेश्चंस मिलेंगे, यहीं ncert के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस मिलेंगे। पूरे तरीके से एक पूरा आपको जो कहना चाहिए कि जो एक प्रॉपर स्टडी होती है सीक्वेंशियली स्ट्रक्चर्ड कोर्स की, वो आपको वेबसाइट पर मिलता है। काम बहुत आसान है, आप जैसी वेबसाइट पर आओगे होम पेज पर आपको पूरे लेक्चर्स दिखेंगे। आपको पहले कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम आईआईटी जेईई या नीट की तैयारी कर रहे हो तो आप आईआईटी जेईई नीट पे चले जाओ, या अगर आप ट्वेल्थ cbsE बोर्ड की तैयारी कर रहे हो तो cbsE के टू ट्वेल्थ सेक्शन में क्लास ट्वेल्थ पे आओ। यहाँ आपको सारे लेक्चर्स दिखेंगे हर फैकल्टी के, physics, maths, chemistry, English, bio, Hindi, सभी सब्जेक्ट्स के आपको कोर्सेस मिलेंगे। मेरा Chemistry का कोर्स भी दिखेगा आपको, part one, part two. Part two में हमारा ऑर्गेनिक है जनरली, पार्ट वन हमारा पहली बुक है जो कि Chemistry पार्ट वन, उसमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का चैप्टर पार्ट वन में ही आपको मिलेगा। उसमें आपको ये सारी टॉपिक्स वाइज लिस्टिंग होगी। यहां पूरे चैप्टर आपको दिखेंगे सीक्वेंस में, चैप्टर टेन, चैप्टर इलेवन, चैप्टर ट्वेल्व, कितने लेक्चर्स हैं, कितने टॉपिक्स हैं हर चैप्टर के आगे, वो आपको मिलेगा। और साइड में आपको एक प्लस का बटन दिख रहा है, तो जैसे ही आप प्लस के बटन को क्लिक करोगे तो आपको पूरे टॉपिक की लिस्टिंग मिलेगी, पूरे टॉपिक की लिस्टिंग मिलेगी। पहला टॉपिक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, ncert के इंटेक्स्ट क्वेश्चन ये, ncert की बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन ये, पूरा सीक्वेंस आपको यहां पर मिलने वाला है। आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जैसे ही आप कोई वीडियो प्ले करोगे आपको इस तरीके का हाई क्वालिटी वीडियो स्ट्रीम होगा। अगर आपके यहाँ का इंटरनेट कनेक्शन बढ़िया है तो जैसा आप यूट्यूब पर बिना रुकावट की वीडियो देखते हो वैसे ही ये वीडियो चलेगा, हाई डेफिनेशन में चलेगा बिल्कुल वीडियो, कोई बफरिंग नहीं होगी, कोई रुकावट नहीं होगी। आप कई लोग सोच रहे होंगे सर आप वेबसाइट का बोल रहे हो तो हंड्रेड परसेंट आप कोई पैकेज खरीदने का बोलोगे, या कोई सब्सक्रिप्शन लेने का बोलोगे या कोई कूपन कोड दोगे अपना जिससे आपको डिस्काउंट मिले, तो मैं बता दूं ऐसा कोई कूपन कोड, कोई सब्सक्रिप्शन, कोई पैकेज का सिस्टम नहीं है Magnet Brains पर। एकमात्र चैनल है पूरे इंडिया का जो 100% फ्री एजुकेशन आपको देता है। और 100% का मतलब यह है कि कंप्लीट फ्री एजुकेशन, 2 4 5 चैप्टर नहीं बल्कि पूरा सिलेबस आपको फ्री मिलता है। ये जो वीडियो तुम देख रहे हो, जैसे ये यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट चलता है वैसा वेबसाइट पे भी चलेगा। बस आपको वेबसाइट पर जाने की देर है, आपको अपने आप दिख जाएगा सारे लेक्चर्स, वहां पर आप अपने आप प्ले कर सकते हो, कोई भी सब्सक्रिप्शन, कोई पेमेंट नहीं करना। फिर वन शॉट रिवीजन मिल जाएगा आपको, उसमें आपको डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे लाइव, वहां पर टेस्ट सीरीज बहुत जल्दी आने वाली है, वो टेस्ट सीरीज मिलेगी। बहुत सारे फीचर्स आपको इसके अलावा भी मिलेंगे वेबसाइट पर, जो यूट्यूब पर नहीं उससे ज्यादा चीजें वेबसाइट पर मिलेंगी। बाकी आपको पता है मेन चैनल जो यूट्यूब पर Magnet Brains का है, वहां पर केजी से लेकर ट्वेल्थ तक के सारी क्लासेस के हर सब्जेक्ट्स अवेलेबल है। चाहे वो आप इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स, Chemistry, मैथ्स, बायोलॉजी की बात करो, या आप नाइन्थ टेंथ या फिर और फाउंडेशन में आप general science, social science, moral science और इसके अलावा जितने भी फाउंडेशन के सब्जेक्ट्स होते हैं उनकी बात करो, चाहे लैंग्वेजेस हो हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, या फिर कॉमर्स के सब्जेक्ट्स हो, इलेवन ट्वेल्थ के कॉमर्स के subjects, accounts, economics, business studies, ये कंप्लीट पैकेज आपके लिए बनाकर रखा है भैया। एक्सपर्ट फैकल्टीज ने आप लोगों के लिए रिकॉर्डिंग की है वीडियोस की और आप तक पहुंचाए ताकि आपकी पढ़ाई को बेहतर कर सकें। बस आपको वहां जाकर टाइम इन्वेस्ट करने की जरूरत है, पैसा इन्वेस्ट नहीं करना, अपना टाइम इन्वेस्ट करना है और उन लेक्चर्स को देखना। प्रॉपर प्लेलिस्ट आपको यूट्यूब पर मिलेगी और स्ट्रक्चर्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड कोर्स आपको वेबसाइट पर मिलेगा। बाकी जितने तुम्हारे फ्रेंड्स हो, रिलेटिव्स हो, सबके साथ आप चैनल का लिंक जरूर शेयर करें, क्योंकि हो सकता है कई बच्चे ऐसे चैनल को ढूंढ रहे हो जहां स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिले, जहां complete syllabus free of cost मिले, जहां केजी से लेकर ट्वेल्थ तक के हर क्लास के सब्जेक्ट्स हमें मिल जाएं, कहीं हमें किसी और सब्जेक्ट के लिए बाहर ना भागना पड़े। तो उन लोगों के साथ इस चैनल का लिंक जरूर शेयर करें। इसी तरीके से Magnet Brains को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Stay tuned, stay connected, thank you.